हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल राज एजुकेशन हेल्प में सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं, वाहन के प्रत्येक भाग की चर्चा में जो हमारा टॉपिक चल रहा है, इसमें जो हमारा ये क्रैश कोर्स है उसका आठवां भाग आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूं दोस्तों। और ये आठवें भाग में हम इलेक्ट्रिकल जो सिस्टम है हमारा उसके बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों। आप सबको पता होगा कि जो वाहन होता है उसमें इलेक्ट्रिकल सिस्टम है वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो इसके संबंध में जो बेसिक नॉलेज है वो आज हम इस वीडियो में कम समय में प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, अगर हमारा ये यूट्यूब चैनल है, इस पर अपलोड किए जाने वाला जो वीडियो है ये आपको पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलें। और दोस्तों, इसके इसको अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें तथा बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि इसके बाद में जो वीडियो आएगा उसकी जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, जो रोड साइड मरम्मत का जो टॉपिक है हाईकोर्ट ड्राइवर एग्जाम को लेकर, तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक रोड साइड मरम्मत है। तो इसके संबंध में वाहन रोड साइड मरम्मत एक ऐसा टॉपिक है जो वाहन की संपूर्ण जानकारी से संबंध रखता है। तो वाहन के प्रत्येक पार्ट की चर्चा है वो हमें कर लेनी चाहिए। तो दोस्तों, इसके अलावा बता दूं मैं, इसके बाद में जो वीडियो आएगा उसमें जो सेक्शन और धाराएं हैं जो 2019 में मोटर व्हीकल एक्ट व्हीकल एक्ट के द्वारा जो नियम बदले गए हैं उन नियमों के बारे में हम संपूर्ण रूप से जो विस्तार से चर्चा है वो करने वाले हैं दोस्तों। तो आप उसकी चिंता नहीं करें। इसके अलावा दोस्तों बात करें जो ऑयल है, ऑयल कितने प्रकार के होते हैं, कौन कौन से ऑयल है व्हीकल में काम में लिए जाते हैं तथा कौन से ऑयल को कब बदलना चाहिए, इसके संबंध में भी जो वीडियो है वो तैयार किया जा रहा है। तो उसमें थोड़ा सा समय लगेगा, तो जल्दी आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों शुरू करते हैं इलेक्ट्रिकल सिस्टम की कार्यप्रणाली या इसका क्या काम होता है। सबसे पहले आपके सामने दिख रहा है कि जो इलेक्ट्रिकल पावर यूनिट है किसे कहते हैं, ये क्या होती है। तो इसके संबंध में हम जानकारी पढ़ते हैं कि जो गाड़ी को कामयाबी से काम करने के लिए, मतलब अच्छी तरीके से ढंग से काम करने के लिए बिजली की ज़रूरत पड़ती है। इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए बैटरी की ही एक ऐसा साधन है जो बिजली की ज़रूरत को पूरा करती है। ये सेलों का एक समूह होता है। बैटरी में क्या होता है, कई प्रकार के जो सेल है उसको समांतर क्रम में या श्रेणी क्रम में जोड़कर उसको बड़ा या छोटा बनाया जा सकता है, जो कि आपस में सीरीज या पैरेलल में जुड़े होते हैं। हर सेल में रासायनिक शक्ति को विद्युत शक्ति में बदलिए बदला जाता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें, बैटरी बिजली का स्टोर है, ज़रूरत के अनुसार बिजली देती है। आमतौर से गाड़ियों में छः से बारह वोल्ट की बैटरियां काम में ली जाती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए कि जो गाड़ियां होती है इनमें कहाँ से लेकर कहाँ तक की जो बैटरी है उसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो दोस्तों सबसे पहले आपने ये जाना है कि जो वाहन होते हैं उसमें साधारणतः कि कहाँ से कहाँ तक कितने वाट की जो बैटरी है काम में ली जाती है, छः से बारह के लिए। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि जो बैटरी होती है वो किस रंग की होती है, उसमें क्या क्या होता है। तो दोस्तों बैटरी है उसमें एक जो करंट वाला सिरा होता है, एक चार्ज वाला होता है। सॉरी दोस्तों, एक पॉजिटिव सिरा होता है, एक नेगेटिव सिरा होता है। और यहाँ जो चार्जिंग सिस्टम है सिस्टम है, आप सबको पता है, जो बैटरी चार्ज किसके द्वारा होती है, व्हीकल में जो आपके अल्टरनेटर लगा होता है या जो लगा रहता है आपके जो डायनमो सिस्टम होता है, डायनमो सिस्टम और अल्टरनेट की जो कार्यप्रणाली है वो क्या करता है, वो जो इंजन की जो यांत्रिक ऊर्जा है उस यांत्रिक ऊर्जा के माध्यम से गोल घूमकर इलेक्ट्रिक को पैदा करते हैं और उस इलेक्ट्रिक के माध्यम से बैटरी वो चार्ज होती है। जो आपके सामने यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ जो ये सिस्टम है, चार्जिंग सिस्टम है, यहाँ लगा हुआ है। तो इसके अलावा दोस्तों इसमें एक कैथोड होता है, ये एनोड होता है। ये तो आप ये ध्यान रखना कि जो ये एक आपके सामने ये पॉजिटिव सिरा है, एक नेगेटिव सिरा है, तो पॉजिटिव सिरा होगा वो किस रंग में होगा, लाल रंग में होगा, और जो नेगेटिव सिरा है वो ब्लैक कलर में होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। और यहाँ आप जो मेन स्विच है बैटरी का, कि जो बैटरी से करंट निकलने वाला है उसको ऑन ऑफ करने का काम करता है, ताकि इस गाड़ी में सप्लाई देनी है या नहीं, यहाँ फ्यूज लगा हुआ होता है दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं कि ज़रूरत क्यों पड़ती है इसकी। जो ज़रूरत है गाड़ी में बैटरी की, गाड़ी में बिजली से काम करने वाले भागों को बिजली देना, ये इसकी ज़रूरत है। नंबर दो है अल्टरनेटर या डायनमो द्वारा पैदा की गई बिजली को अपने अंदर स्टोर करना। बैटरी क्या काम करती है, जो डायनमो या अल्टरनेटर होता है, आप सबको पता है ये क्या काम करते हैं और किसके माध्यम से चलते हैं। जो अल्टरनेटर है या डायनमो है वो इंजन की यांत्रिक शक्ति से चलते हैं। जो क्रैंकशाफ्ट है वो गति करती है, उसके माध्यम से अल्टरनेटर भी गति करता है। तो अल्टरनेटर अगर घूमेगा या डायनमो घूमेगा तो वो बिजली पैदा करेगा, उस उस बिजली को क्या करेगी, जो बैटरी है वो अपने अंदर स्टोर कर लेगी और फिर फिर आवश्यकता के अनुसार गाड़ी के अलग अलग पार्ट को देती रहेगी। अलग अलग गाड़ियों में की जो बैटरी है मेक व टाइप के हिसाब से स्थापित की जाती है, मतलब जितनी बड़ी गाड़ी होगी उसके हिसाब से गाड़ी की जो क्षमता है, जो बैटरी की क्षमता है वो निर्धारित करती है। ये दो प्रकार की होती है, नंबर एक है प्राइमरी सेल बैटरी और नंबर दो है सेकेंडरी सेल बैटरी। इनके बारे में जानना हमारे लिए जरूरी नहीं है, ये हमारे सिलेबस का टॉपिक नहीं है। आगे बात करें तो बैटरी कनेक्शन, जो बैटरी होती है उसमें कनेक्शन बैटरी के दो प्रकार से जोड़ा जाता है। बैटरी दो प्रकार से जोड़ा जाता है कनेक्शन है, एक है सीरीज कनेक्शन। सीरीज में क्या होता है, सीरीज में मतलब होता है जैसे देखो एक हो गया प्लस सिरा, एक हो गया माइनस, वापिस इस बैटरी का भी प्लस और माइनस। तो सीरीज में क्या होता है, सीरीज में होता है प्लस, जो ये दो बैटरी नंबर, ये एक नंबर बैटरी है, दो नंबर ये बैटरी है, तो इसमें जो प्लस माइनस का सिंबल है इसको प्लस से जोड़ना है, वापस ये माइनस है इसको इस प्लस से जोड़ना है। तो इस प्रकार ये श्रेणी से क्या होता है, प्लस माइनस प्लस माइनस जो सिरे होते हैं, दोबारा बताऊं मैं आपके सामने, तो ये प्लस हो गया एक नंबर बैटरी का और माइनस हो गया, ये दूसरी का प्लस और माइनस, ये प्लस और ये माइनस आपके सामने। तो इनको अगर श्रेणी सीरीज में जोड़ना है या श्रेणी क्रम में हिंदी में कहें तो इनका ये एक टर्मिनल ये हो जाएगा सबसे पहला और अंतिम टर्मिनल ये हो जाएगा। इनको श्रेणी में जोड़ने के लिए इसको इससे जोड़ दिया और इसको इससे जोड़ दिया, इस प्रकार ये श्रेणी क्रम में हो गई। इसी के अलावा दोस्तों बात करें, इसको अगर समांतर क्रम में जोड़ना है तो इसमें आपको सबको पता है ये दो टर्मिनल हो, हो जाएंगे दोस्तों, वन मिनट, ये दो टर्मिनल इस पहली बैटरी से निकाल देंगे और बाद में जो इसका प्लस है इस प्लस से जोड़ देंगे, इस प्लस को इस प्लस से भी जोड़ देंगे, इस माइनस को इस माइनस से और इसको इस माइनस से, मतलब माइनस माइनस वाले एक जगह और प्लस प्लस वाले एक जगह। इसको सीरीज कनेक्शन कहते हैं। नहीं सॉरी सर, समान ये पैरेलल कनेक्शन या समांतर क्रम होता है, वो जो पहले बताया था मैंने वो सीरीज कनेक्शन होता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें आगे, सीरीज कनेक्शन किसे कहते हैं? जब बैटरी के एक पॉजिटिव टर्मिनल को दूसरी बैटरी के नेगेटिव के साथ जोड़ा जाता है जिसे सीरीज कनेक्शन कहते हैं। मतलब पहली बैटरी का प्लस दूसरी का माइनस, तो इस प्रकार ये सीरीज हो जाएगा। इसमें वोल्टेज बढ़ता है, एम्पियर वही रहता है। वोल्टेज तो बढ़ जाएगा लेकिन एम्पियर है वही रहता है। अलग अलग वोल्टेज की बैटरी को, को इस प्रकार नहीं जोड़ सकते हैं। अगर आपको सीरीज में कनेक्शन करना है तो आपकी जो सभी बैटरी हैं उनकी जो वोल्टेज क्षमता है, एम्पियर की लेने की या लोड लेने की क्षमता है वो समान होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों बात करें जो पैरेलल कनेक्शन होता है, जब एक बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को दूसरी बैटरी के पॉजिटिव के साथ जोड़ा जाता है उसे पैरेलल कनेक्शन कहते हैं। इसमें वोल्टेज वही रहता है परंतु एम्पियर बढ़ जाता है। अलग अलग वोल्टेज की बैटरी इस प्रकार जोड़ नहीं जोड़ सकते। मतलब जो श्रेणी क्रम है या जो समांतर क्रम है इसमें बैटरी की जो क्षमता है वो समान रूप से होनी चाहिए। आगे बात करें टर्मिनल की पहचान किस प्रकार की जा सकती है। जो टर्मिनल होते हैं, टर्मिनल होते हैं जो बैटरी के ऊपर होते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं इस बैटरी में दो टर्मिनल है, ये एक नेगेटिव टर्मिनल और एक ये पॉजिटिव टर्मिनल है। आप इनको कलर से भी देख सकते हैं। जो पॉजिटिव होगा वो रेड कलर में होगा और जो नेगेटिव होगा, नेगेटिव कैसा होगा, ब्लैक या ब्लू हो सकता है दोस्तों, इसका कलर कुछ भिन्न हो सकता है यहाँ से। इसके अलावा दोस्तों बात करें इनकी पहचान किस प्रकार की जा सकती है, तो पहचान करने का वही तरीका है, colour code. Positive terminal post पर क्या होगा, नेगेटिव से मोटा होगा, पहली बात तो पॉजिटिव क्या होगा, नेगेटिव से मोटा। रंग चॉकलेट ब्राउन मतलब गुलाबी कलर का या चॉकलेट कलर का हो सकता है। इसके अलावा जो नेगेटिव टर्मिनल है, नेगेटिव में क्या होगा, पॉजिटिव टर्मिनल से पतला व लंबा और काले रंग का लिखा होता है। अब है वोल्ट मीटर, वोल्टेज जो मापने की घड़ी होती है, वोल्ट मीटर किसे कहते हैं? एक ऐसा यंत्र जिसकी मदद से टर्मिनलों के बीच में बिजली के भाव को नापा जा सकता है। भाव का मतलब है वहाँ वोल्टेज की जो मात्रात्मक जो क्वांटिटी है, कितनी जो वोल्टेज है वो बह रही है दोनों टर्मिनलों के बीच में, उसको मापा जाता है, उसे वोल्ट मीटर कहते हैं। ये सब जानते हैं दोस्तों, ये साधारण बातें हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें, एक होता है एम्पियर मीटर। ये एक ऐसा यंत्र है जिसकी मदद से जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है, मतलब इसमें इसके द्वारा एम्पियर की जो मात्रा है उसको मापा जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें बैटरी के समय से पहले डिस्चार्ज होने का क्या कारण हो सकता है। बैटरी वो समय से पहले डिस्चार्ज हो, हो जाती है, पूरी चार्ज करते हैं और कुछ ही समय में वापस डिस्चार्ज हो जाती है, तो इसका क्या कारण हो सकता है? नंबर एक है टर्मिनल का मेला होना, टर्मिनल पर जंग आ जाए या वाटर या कोई ऑयल वगैरह जो भी है वो लग जाए।
इसके अलावा जो अल्टरनेटर या डायनेमो है उसमें कोई दोष होगा तो चार्ज नहीं होगी, तो चार्ज नहीं होगी तो आपको पता डिस्चार्ज होने वाली है। करंट वोल्टेज रेगुलेटर का खराब हो जाना, सेल का शॉर्ट हो जाना, कि जो बैटरी के अंदर जो सेल काम में लिए जाते हैं, जो बैटरी होती है, बैटरी का निर्माण कई सेलों को जोड़कर बनाया जाता है। एक सेल में क्या होता है, दो प्रकार के पदार्थों को काम में लिया जाता है और दोनों पदार्थों में के बीच में एक इलेक्ट्रोड काम में लिया जाता है ताकि वहाँ जो एनर्जी है वो एकत्रित हो सके। ये एक सेल था। अब अनेक प्रकार के सेलों को जोड़कर बड़ी बैटरी बनाई जाती है और बैटरी क्या है, बैटरी को कम या ज़्यादा क्षमता वाली बनाई जा सकती है उन्हीं सेलों को आपस में जोड़कर। तो जो सेल होते हैं अंदर बैटरी के अंदर, वे सेल अगर शॉर्ट हो गए हैं तो इस, ये बैटरी क्या होगी, जल्दी डिस्चार्ज हो जाएगी। इलेक्ट्रोलाइट की कमी होना, जो इलेक्ट्रोलाइट बैटरी के अंदर होता है उसकी कमी हो जाना, बैटरी कंटेनर का रिसना, जो बैटरी का जो कंटेनर है उसमें जो पदार्थ डाले गए हैं रासायनिक पदार्थ, जहाँ रासायनिक ऊर्जा जो विद्युत ऊर्जा है वो रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट होती है और स्टोर हुई रहती है, तो उसका क्या है रिसना, उसका खराब हो जाना, इसका ये भी कारण हो सकता है कि बैटरी है जल्दी आपकी क्या होगी, डिस्चार्ज होगी। ओवरचार्ज, ओवरचार्ज का मतलब है दोस्तों क्षमता से अधिक चार्ज होना, मतलब बैटरी फुल चार्ज होगी उसके बाद में भी अधिक चार्ज होना, उससे गर्म हो जाएगी बैटरी, फुल आउट हो जाएगी, बैटरी खराब हो जाएगी और उसके बाद में जो बैटरी की क्षमता है वो भी डाउन हो जाएगी, वो सही प्रकार से काम नहीं करेगी और जो वाहन है उसको इलेक्ट्रिकल सिस्टम से सही ढंग से जोड़े जोड़ नहीं पाएगी। ओवरचार्ज का क्या कारण हो सकता है? नंबर एक है अल्टरनेटर और डायनेमो, दोनों का आप सबको काम है, पता है क्या काम होता है। इंजन की जो यांत्रिक शक्ति है उसके द्वारा ये यांत्रिक ऊर्जा करके विद्युत ऊर्जा में, उस यांत्रिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसके अलावा बात करें करंट वोल्टेज रेगुलेटर का खराब होना, यह भी कारण हो सकता है कि ओवरचार्ज हो। इसके अलावा दोस्तों बात करें सावधानी और रक्षा कैसे की जा सकती है, बैटरी की जो उसको सावधानी से कैसे रखा जा सकता है या उसका उसकी सुरक्षा किस प्रकार की जानी चाहिए। नंबर एक है, नंबर एक बैटरी अपनी कैरियर में सही तरीके से नम दे, नम दे होते हैं, जैसे दरी हो गई कोई या कोई कुछ मतलब कोई ऐसा जो मुलायम कपड़ा वगैरह जो भी हो हार्डनेस, उसको एकदम सही ढंग से फिट करने के लिए आप इसके लिए टायर का जो ट्यूब होता है वो भी कई दोस्त वो लगा सकते हैं। बैटरी अपने कैरियर, कैरियर का मतलब है, कैरियर का मतलब होता है निर्धारित स्थान, नमदे या कुशन के साथ सही फिट होना चाहिए ताकि वो हिले डुले नहीं और वाहन में, वाहन को अगर शौक लगते हैं, झटके लगते हैं तो उससे वो बैटरी है वो प्रभावित ना हो। इसके लिए सही से कसी हुई होनी चाहिए। इलेक्ट्रोलाइट की सतह प्लेट्स के ऊपर एक बटा चार हो, स्पेसिफिक ग्रेविटी एक पॉइंट दो आठ जीरो कम से नहीं होनी चाहिए। इस पर ये बैटरी के इलेक्ट्रोड की बात हो रही है, जो बैटरी के अंदर रासायनिक पदार्थ अंदर होते हैं उनकी बात हो रही है, इनसे हमें कोई मतलब नहीं है। दोनों टर्मिनल साफ हो। जो टर्मिनल है, टर्मिनल किसे कहते हैं, जो बैटरी के बारे में पॉजिटिव और नेगेटिव जो दो सिरे होते हैं उनकी बात हो रही है, वे टर्मिनल होते हैं दोस्तों। उनमें जेली लगाकर रखनी चाहिए। जेली का मतलब है पेट्रोलियम पदार्थ या कोई चिकना पदार्थ या मतलब जो वो है वहाँ जंग ना आए और उनकी जो वहाँ से जो सप्लाई दे रहे हैं वो आसानी से वहाँ पकड़ सके। टर्मिनलों को सेंटर से साफ करना चाहिए, मतलब थोड़ा सा घिस कर साफ कर लेना चाहिए उसको।
फिल्लर प्लेगों को हमेशा साफ कसकर रखना चाहिए। फिल्लर होते हैं जो जिसे साधारण भाषा में लेंगड़ा कहते हैं दोस्तों, हम मैं तो लेंगड़ा कहता हूँ उसको, जो बैटरी के ऊपर जो टर्मिनल होते हैं वहाँ उसको लगाकर उसको कस दिया जाता है, वो लेंगड़े होते हैं जो इंजन में इलेक्ट्रिकल की सप्लाई को एक काम करते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें, इसके अलावा भी है नंबर छः है एयर वेंट होल हमेशा खुला रहना चाहिए। एयर वेंट जो हवायु के लिए जो निकासी का स्थान है उस वो खुला रहना चाहिए। नंगी रोशनी बैटरी के पास नहीं ले जानी चाहिए। यहाँ नंगी रोशनी का मतलब है जो जैसे कोई मरकरी होती है जिसमें जो सप्लाई होती है वो जो दोनों वायर होते हैं पॉजिटिव नेगेटिव वो सीधे बाहर ही होते हैं, तो वो बैटरी के पास में न जाए, क्योंकि बैटरी भी क्या है कि जहाँ स्टोर की हुई एनर्जी है तो आप वहाँ उसको रोशनी को न ले जाएँ। ऑफ रोड गाड़ी से बैटरी उतारकर समय समय पर चार्ज करनी चाहिए। ऑफ रोड का मतलब है आपकी गाड़ी अगर कई दिनों से रोड पर नहीं चढ़ी है, ऑफ रोड का मतलब होता है रोड से नीचे है, रोड से नीचे का मतलब है आपकी गाड़ी चल नहीं रही है, तो गाड़ी अगर लगातार एक जगह रहेगी तो बैटरी वो क्या है अपने आप डिस्चार्ज हो जाएगी दोस्तों। तो उसमें आपको क्या करना है, आपकी गाड़ी को, गाड़ी की जो बैटरी उसको उतार कर चार्ज कर लेना है। इसके अलावा दोस्तों बात करें नंबर नौ है, कम चार्ज बैटरी को गाड़ी में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, दिक्कत हो सकती है, बैटरी खराब हो सकती है, उसको पहले पूरा चार्ज कीजिए उसके बाद में ही गाड़ी में इस्तेमाल कीजिए। बैटरी को ओवर चार्ज होने से बचाना चाहिए, ओवर चार्ज नहीं करना चाहिए, ज़्यादा चार्ज न हो, इसकी व्यवस्था एकदम उसकी इलेक्ट्रिकल सिस्टम है जो जो अल्टरनेटर या डायनेमो के द्वारा जो विद्युत ऊर्जा उसको प्रदान की जाती है उसकी मात्रा सीमित रहे, तो वो सिस्टम भी एकदम सही ढंग से रहना चाहिए। यदि इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो बार बार सेल्फ स्टार्टर को नहीं घुमाना चाहिए, मतलब कभी कभी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है तो उस स्थिति में आपको जो गाड़ी का जो सेल्फ है उसको बार बार नहीं मारना चाहिए। बार बार मारने से बैटरी डिस्चार्ज होती है और सेल्फ है वो भी कम एनर्जी के कारण क्या है खराब होने की पूरी संभावना रहती है दोस्तों। दोस्तों अंतिम है, बैटरी टर्मिनल को खोलते और जोड़ते समय सही टूल्स का इस्तेमाल करें। कभी क्या होता है जो प्लायर होता है हमारा, प्लायर से हम सब कुछ काम कर सकते हैं, लेकिन उस उसमें वो डेंजरस काम है, उसके द्वारा जो क्या होता है जो टर्मिनल होते हैं वो ख़राब हो सकते हैं, तो जो सही टूल वहाँ काम में लिया जाना चाहिए उसी टूल के द्वारा उस बैटरी टर्मिनल को खोलता रहना चाहिए। हैमर और लीवर, हैमर कहते हैं हथौड़े को, तो इनका प्रयोग है वो नहीं करना चाहिए दोस्तों बैटरी के टर्मिनल को खोलते समय। इसके अलावा दोस्तों बात करें सबसे महत्वपूर्ण आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कि जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम है आपका, ये मैंने पहले भी बता दिया है, दोबारा बता रहा हूँ दोस्तों। साथियों मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आ रहा होगा और ये मैं ये वीडियो फटाफट करा रहा हूँ, तो आप वीडियो की स्पीड है वो ज़्यादा न बढ़ाएँ, एकदम नॉर्मल अवस्था में सुनिए। मेरी आवाज़ ऑलरेडी क्या है बहुत तेज़ है। तो दोस्तों जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम है तो इस इसमें कौन कौन सा जो गाड़ी के पार्ट है वो जुड़े होते हैं। एक तो होता है स्टार्टिंग सिस्टम, आपको सब पता है। जो सेल्फ होता है गाड़ी का, सेल्फ का मतलब होता है गाड़ी को सेल्फ यानी स्वयं, गाड़ी को स्वयं चालू करने वाला जो सिस्टम है वह स्टार्टिंग सिस्टम कहलाता है। एक होता है चार्जिंग जो सिस्टम होता है, जो चार्जिंग सिस्टम कौन सा होता है, जो डायनेमो होता है, अल्टरनेटर होता है, वो सिस्टम क्या होता है, चार्जिंग सिस्टम होता है, जो इंजन की यांत्रिक ऊर्जा से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जो अल्टरनेटर या डायनेमो है वो क्या करता है, इंजन की यांत्रिक ऊर्जा, इंजन की यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलकर बैटरी के अंदर स्टोर करने का काम करवाते हैं दोस्तों, बैटरी को चार्ज करने में मदद करते हैं। लाइट सर्किट, जितनी भी गाड़ी में लाइटें होती है, बैक लाइट होगी, फ्रंट लाइट होगी। दोस्तों हमारा एक छोटा सा वीडियो, शॉर्ट वीडियो आएगा, उसमें समय लगेगा, लेकिन लाइट वीडियो, लाइट सर्किट है, ये जो लाइट है वो कौन कौन सी कलर की होती है, कौन सी लाइट कहाँ होती है, इसके संबंध में भी वीडियो जरूर बनेगा दोस्तों, आप चिंता न करें। आप दोस्तों के कमेंट्स मैंने देखे थे जिसमें आपने लाइट के बारे में एक छोटा वीडियो डालने की रिक्वेस्ट की गई है, तो उसके पे भी वीडियो बना दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों हॉर्न सर्किट होता है, आप सबको पता है, अगर बिना बैटरी के हॉर्न हो आप गाड़ी में लगाते हैं तो उसके ख़राब होने की बहुत ही ज़्यादा संभावना रहती है और वो सही ढंग से काम भी नहीं करता। इसके अलावा दोस्तों लास्ट आया है गेजी सर्किट। दोस्तों ये पहली बार शब्द आया है, मुझे पता है आप सबको इसके बारे में बहुत कम जानकारी होगी, लेकिन जो ये गेजी सर्किट है आप सबको पता है, जो फ्यूल ईंधन होता है, बैटरी होती है, गाड़ी गर्म हो गई, ठंडी हो गई, या जो बैटरी चार्ज है या नहीं है, गाड़ी ऑन है या ऑफ है, न्यूट्रल है या किसी गियर में है, ये गाड़ी बंद है या चालू है, इस प्रकार की जो व्यवस्थाएं होती है, ये जो घड़ी लगी रहती है हमारे, या कहें गाड़ी में जो स्पीड बताने वाला है या जो कितनी किलोमीटर गाड़ी चल गई है उसकी जो मात्रात्मक चाल मापी होता है, मतलब जो घड़ियाँ लगी होती है, जो सिस्टम होता है, उस उसे गेजी सिस्टम कहते हैं। गेज का मतलब होता है मापना, प्रत्येक चीज़ को मापने का जो यंत्र होता है, जो घड़ियाँ लगी रहती है गाड़ी में, साधारण भाषा में घड़ी कहते हैं उसको हमें, जो लेकिन इसमें ओडोमीटर और स्पीडोमीटर वगैरह जो लगी रहते हैं उनके बारे में भी एक छोटा सा वीडियो आपके द्वारा, मेरे द्वारा आपको बनाकर आपके सामने पेश किया जाएगा। दोस्तों आप चिंता न करें। गेजेस का मतलब होता है घड़ी लगी रहती है जिसमें ये बताया जाता है कि गाड़ी में ईंधन कम है या ज़्यादा है, गाड़ी की स्पीड कम है या ज़्यादा है, गाड़ी वो कितनी किलोमीटर तक चल चुकी है, गाड़ी में जो बैटरी है उसकी क्या स्थिति है, गाड़ी का जो इंजन है वो गर्म है या ठंडा है, किस स्थिति में है, इनके बारे में जो सिस्टम होता है वो गेजी सिस्टम कहलाता है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बात करें, आपके सामने बहुत इंपॉर्टेंट है वो बात यह है कि वाहन में इलेक्ट्रिक सिस्टम की जो कार्यप्रणाली है वो किस प्रकार काम करती है, उसका ऊर्जा रूपांतरण होता है वो किस प्रकार से होता है। दोस्तों ये जानने के लिए मैं आपके सामने एक स्लाइड तैयार करके लाया हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैं आप सबको पता है कि हमारा जो ऊर्जा रूपांतरण होता है किस टाइप से होता है। सबसे पहले इंजन में ईंधन वो रासायनिक ऊर्जा के रूप में होता है दोस्तों। जो ईंधन पेट्रोल या डीजल होता है वो एक रासायनिक ऊर्जा है दोस्तों। ये जो ईंधन है रासायनिक ऊर्जा होती है, इसको जलाने से वो उष्मा ऊर्जा पैदा होती है। जैसे ही उष्मा पैदा हो गई तो यांत्रिक ऊर्जा के रूप में क्रैंकशाफ्ट है वो घूम जाएगी। और इसी क्रैंकशाफ्ट के आधार पर दोस्तों क्या होता है, जो डायनेमो होता है, अल्टरनेट होता है, वो घूमता है इसी यांत्रिक ऊर्जा से दोस्तों। तो ये यांत्रिक ऊर्जा क्या काम करती है हमारे, वन मिनट, जो ये यांत्रिक ऊर्जा है इसका मतलब है कोई किसी यंत्र का घूमना। तो क्रैंकशाफ्ट घूमेगी, क्रैंकशाफ्ट घूमेगी तो वहाँ अल्टरनेटर या डायनेमो लगा हुआ है, वो क्या काम करेगा, इस यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का काम करेगा। और यही जो विद्युत ऊर्जा है बैटरी में स्टोर के समय रासायनिक ऊर्जा में क्या होगी, स्टोर होती जाएगी, मतलब एकत्रित होती जाएगी। और जो यही रासायनिक ऊर्जा है जो वापस इसका उपयोग करेंगे तो ये विद्युत ऊर्जा में वापस कन्वर्ट हो जाएगी दोस्तों। तो आप आपके सामने में जो ऊर्जा रूपांतरण का मैंने जो ये डायग्राम बनाया है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो शुरू में जो ईंधन होता है वो किस स्थिति में होता है और अंतिम रूप अंतिम रूप में जो विद्युत होती है वो किस अवस्था में इलेक्ट्रिकल सिस्टम के द्वारा गाड़ी को प्रदान की जाती है दोस्तों। तो ये था ऊर्जा रूपांतरण, ये मैंने संपूर्ण रूप से बता दिया है। अब ये जो प्रश्न आएगा उसकी लैंग्वेज क्या होगी, उस प्रश्न को किस हिसाब से पूछा है, तो उसी हिसाब से आपको इसका उत्तर देना है। दोस्तों जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन है उसका जो कॉम्बो है आप सबको पता होगा, दस जनवरी से लेकर आपके सामने लेकर आ रहे हैं दोस्तों हम, तो उसकी आप चिंता न करें। जो ऑब्जेक्टिव टाइप की जितने भी इलेक्ट्रिकल सिस्टम से हो या गियर बॉक्स से संबंधित हो या क्लच से हो या इंजन से संबंधित हो या रोड साइड मरम्मत को लेकर जितने भी प्रश्न बनते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा वो सेक्शन और जो धाराएं हैं 2019 में एक सितंबर 2019 से जो हमारा जो नया मोटर व्हीकल एक्ट लागू हुआ है उसके संबंध में जितने भी प्रश्न होंगे, जितनी भी धाराएँ होंगी, जितना भी हमारा जुर्माना होगा उसको लेकर हमारा एक वीडियो जल्दी आ रहा है। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर ये पसंद आया है तो इसको लाइक शेयर और कमेंट करना नहीं भूलें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक इस हमारे यू, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लेवें तथा बेल आइकन उसको प्रेस कर देवें ताकि इसके बाद में जो महत्वपूर्ण वीडियो अपलोड होने वाले हैं उसकी जानकारी आपको मोबाइल पर तुरंत मिल सके। दोस्तों जो मॉडल टेस्ट सीरीज है इसकी चिंता न करें, दस जनवरी से आने वाला है और उसका बहुत ही अच्छा है वो कंटेंट आपके सामने मिलने वाला है आपको, तो उसकी आप चिंता न करें, उसकी चिंता मुझे है उस कंटेंट को बनाने में। तो दोस्तों आपके इसके अलावा भी इसमें इस वीडियो में कमी है या मेरी जो वॉइस है उसमें या मेरा जो द्वारा जो कंटेंट तैयार किया जा रहा है उसमें अगर किसी भी प्रकार की कोई कमी हो या मैं अगर गलत पढ़ाता हूँ या इसमें कोई दिक्कत आ रही हो या कोई टॉपिक छूट रहा हो या मैं कोई जो आपका पाठ्यक्रम है उसके अलावा एक्स्ट्रा या बहुत कम पढ़ा रहा हूँ तो उसके संबंध में आप अपना कमेंट बॉक्स में आप अपना जो सुझाव है मेरे पास भेज सकते हैं और उस पर बहुत ही ज़्यादा गौर किया जाएगा और आपके सुझावों को ध्यान में रखते हुए जो हमारे लिए सही रहेगा वो कार्य हमारे द्वारा किया जाएगा दोस्तों। और आपका हित ही हमारा हित है। तो जो हमारा एग्जाम है बहुत ही नज़दीक है, तो आप वीडियो को है एक बार देखिए और नोटबुक है उसको पास में रखिए, जो महत्वपूर्ण बातें आ रही है ध्यान में उन बातों को नोट कीजिए ताकि जो आप आगे हम ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है उनको हल करेंगे तो उनमें ज़्यादा दिक्कत हमारे सामने न हो, क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव टाइप की जो हमारे मॉडल पेपर सीरीज होगी तो उसमें हम ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर पाएंगे, डिस्कशन करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा लंबा वीडियो होगा। फिर भी दोस्तों जो टेक्निकल क्वेश्चन आएंगे जिनमें बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं समझने में, उन प्रश्नों को हम व्याख्या सहित समझेंगे, तो उसकी चिंता आप बिल्कुल न करें। दोस्तों अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।